ट्रेन से सफर करने वाले लोग जानते हैं कि इंडियन रेलवे भारत के ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टम के दिल की धड़कन है एशिया का सबसे बड़ा ये नेटवर्क हर रोज लाखो करोडो लोगों को सटीक समय पर उनकी डेस्टिनेशन पर पहुँचाता है जरूर आपने भी कई बार इस ट्रेन के सफर का मजा लिया होगा लेकिन क्या कभी आपको ये खयाल भी आया कि बड़े जोर शोर्ट से पट्री पर दोड़ती ये ट्रेन बंती कैसे है इसके सबी पार्ट्स को आकर असेंबल कैसे किया जाता है कोच, रेल वील और इंजिन को अलग-अलग तयार करके आखिर साथ में कैसे लगा के पूरी ट्रेन तयार करती जाती है ट्रेन में मजबूत पहियों की एक बड़ी जिम्मेदारी होती है रोज रफतार से दोड़ने के लिए इनका परफेक्टली काम करना जरूरी होता है इसलिए इसे बनाने की प्रोसेस भी आसान नहीं होती है ट्रेन के पहिये को बनाने के लिए सबसे पहले रॉट को बनाया जाता है इसके लिए सबसे पहले उन्हें blade से छोटे छोटे टुकडों में काटा जाता है फिर इन्हें magnets की मदद से move करके conduction में रखा जाता है conduction के अंदर rod 15 मिनिट में गर्म हो जाती है जिसके बाद उन्हें conveyor belt की मदद से move करके दूसरी conduction machine में रखा जाता है ऐसा rod के temperature को बढ़ाने के लिए किया जाता है ताकि इन्हें perfect shape और size दी जा सके इस प्रक्रिया के बाद rod को बाहर निकाल कर एक arm में रखा जाता है जहां एक भारी भरकम press rod को आकार देने का काम करती है लगातार दो बार press करने से rod पहिये की perfect shape में आ जाते है खेर अभी काम खत्म नहीं होता क्योंकि आगे roller press की मदद से पहियों को press किया जाता है ताकि वो पट्री पर चलते हुए अपने grip बना कर दोड सके पहिये को एक shape देने के बाद बारी होती है उसके बीच के हिस्से को काटने की इसके लिए पहियों को दूसरी rolling press machine पर रख दिया जाता है और उसके बीच के हिस्से को काट दिया जाता है इसके बाद पहियों की लंबाई को नाप कर उन्हें पानी में ठंडा होने के लिए छोड़ दिया जाता है पहियों के normal temperature पर आते ही उन्हें एक perfect dimension में लाने के लिए उनकी rim और edges पर काम किया जाता है machinery की मदद से जब पहिये सटीक आकार में आ जाते है तब इन्हें टेस्ट किया जाता है अगर टेस्टिंग में पहियों का आकार और quality अच्छी होती है तो उन्हें तयार करके train के साथ assemble करने के लिए अगली factory में भेज दिया जाता है पहियों के बाद अब बात करें engine की तो train में engine का एहम हिस्सा होता है इसी के दम पर train रफदार से दोड़ पाती है इन engine को prime mover भी कहते है वैसे बता दे कि train में लगे engine बहुत बड़े और technical होते है जिन में 16 cylinders, 32 valve और एक लाग से लेकर डेड़ लाग सीसी तक का displacement होता है अब बारी आती है train के सबी हिस्सों को assemble करने की इसके लिए spring लगा कर एक बड़े platform को तयार किया जाता है जिसमें उपर train का धांचा होता है और नीचे पहियों को set किया जाता है ध्यान रहे train के model के हिसाब से पहियों को चुना जाता है पहिये लगाने के बाद इसमें cables के सारे काम को अंजाम दिया जाता है साथ ही इसके interior को भी जोडा जाता है सीट से लेकर toilet, cabin और air conditioning की सारी equipment को लगाया जाता है आपने देखा होगा कि train कई functions और software पर काम करती है उन सभी software को भी train में assemble किया जाता है इस काम में manpower का का काफी इस्तिमाल होता है train को assemble करने के बाद उसे finishing दी जाती है interior को चमकाने से लेकर बाहर की body को भी perfect बनाया जाता है नए रोमांचिक topic के साथ तब तक के लिए आप इस वीडियो को like, comment और share करना ना भूले और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्द कर ले ताकि हमारी सारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके